नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और इस वक्त देख रहे हैं आप अपना और मेरा दोनों का यूट्यूब चैनल। सबसे पहले बात करते हैं बिलीव इन कर्मा। आज हम बात करेंगे शिवरात्रि वॉल्यूम सेवन की, लेकिन इसके साथ साथ हम बात करेंगे ओम के उच्चारण के बारे में भी। कहते हैं ओम अक्षर इस संसार के अंदर सबसे बड़ा अक्षर है। अभी आपने सुना होगा कि मंगल ग्रह के अंदर यूएस से पहुंचा, हालांकि उन्होंने वहां से ओम की ध्वनि आ रही है ये भी बताया लोगों को, और वो ध्वनि हमने सुनी भी जब हमने टीवी पर वो सब फुटेज देखी, सब देखा। तो इस ब्रह्मांड के अंदर अगर कोई भी चीज़ जीवित है तो वो है ओम। मैं आपसे कई बार कहती हूँ कि अगर आपको सरकारी नौकरी चाहिए तो आपको सूर्य की रोशनी में खड़े होकर ओम ज़रूर बोलना चाहिए। अगर आप सारी सृष्टि से परेशान हैं और कोई राह नहीं मिल रहा तो आपको ओम का उच्चारण खाली करना चाहिए, आपको ओम लिखना चाहिए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और इस वक्त आप अपना और मेरा दोनों का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। स्वागत अभिनंदन है आपका, खुश रहें, मस्त रहें आप। ये महाशिवरात्रि महा महा महाफल देने वाली हो आपको। सारी वीडियोस देख लीजिए और आप 10 तारीख की शाम तक ये डिसाइड कर लीजिएगा कि आखिर आपको करना क्या-क्या उपाय और रेमेडी है, आपकी क्या तकलीफ है वो आपको देखना है, क्योंकि हम तो 10 दिन 11 दिन 11 वीडियोस अपलोड कर रहे हैं जिसमें हम आपसे महाशिवरात्रि के बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन हम ओम के उच्चारण के मात्र से हर समस्या का हल हो जाता है। ओम तीन अक्षरों से बना हुआ है, आ, उ और मा से। ये तीनों ये का मतलब है ब्रह्मा, विष्णु, महेश। इससे बड़ा कोई मंत्र संसार में नहीं है, यानी कि सज्जन करता, पालन करता, संहार करता। सावधानी, ओम का उच्चारण शब्द करते वक्त ब्रह्म मुहूर्त में करें तो सबसे अच्छा अच्छा है, और अगर आप संध्या टाइम में करें, शिव शंकर के लिए वैसे भी ये कहा जाता है कि या तो गोधूली बेला में यानी कि शाम के समय इनकी पूजा की जाए या सुबह के समय इनकी की जाए। उच्चारण करने से पूर्व इन बातों का, इन तकनीकों को सीखना बहुत अच्छा और लाभदायक रहेगा। उच्चारण करते समय रीढ़ की हड्डी बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, ऐसे बैठकर उच्चारण नहीं करना, एकदम स्ट्रेट बैठकर उच्चारण करना चाहिए। जब भी आप ओम का उच्चारण करें, अगले 10 मिनट तक उच्चारण करने के बाद आपको पानी नहीं पीना चाहिए। नियमित रूप से इसका उच्चारण करना चाहिए और उच्चारण बिस्तर पर बैठकर कभी नहीं करना चाहिए। तुलसी का एक पत्ता लेकर उसके सामने बैठकर इसका उच्चारण करें और उसके बाद ये तुलसी का पत्ता अपने उस बच्चे को या पति को खिला दें जिसे आप अपनी ओर आकर्षित करना चाहते हैं या सही करना चाहती है, बुद्धि बिगड़ी हुई है। एक पीले कागज पर लाल रंग से ओम लिखकर और उस कागज को, मतलब एक पीले रंग के कागज पर लाल रंग से ओम लिखकर इसे आप अपने बच्चे के पर्स में, बैग में, लैपटॉप बैग में रख दीजिए और जीवन में फर्क देखिए। और ओम लिखकर लाल रंग से गोला बना लें और 11 दिन तक लगातार केवल 5 मिनट तक उच्चारण करें। जैसे मैं आपको बताती हूँ, आपने ओम लिखा और उसके आगे गोला बना लिया, इस तरह से आपने ओम लिखा और इस तरह से गोला बना लिया। इसे ओम लिखकर गोला बनाकर पाँच मिनट तक रोज इसके सामने बैठकर ओम का उच्चारण करें और इस कागज को केसर लगाकर अपने घर के मुख्य दरवाजे पर टांग दें। किसी भी तरह का वास्तु दोष क्यों ना वो खत्म हो जाएगा। घर के दरवाजे पर अगर हर मंगल काम आप चाहते हैं, हर मंगलवार वाले दिन हनुमान जी के मूर्ति से सिंदूर उतार कर लाएं और अपने घर के दाएं और बाएं दोनों तरफ ओम जरूर लिखें तो बहुत बढ़िया रहेगा और बीच में स्वास्तिक बना दें। आपको अगर धन की प्राप्ति चाहिए तो आपको एक सफेद कागज का टुकड़ा लेना चाहिए, उस पर केसर से ओम लिखना चाहिए और शुक्रवार वाले दिन अगरबत्ती भी दिखानी चाहिए। ऐसा करने से भी, ओम का उच्चारण करने से आपके जीवन में बहुत कलह कलेश दूर होंगे। लेकिन आज हम बात करेंगे वॉल्यूम सेवन में फूलों के रस की, मतलब फलों के रस की, फूलों के रस की जो शिवलिंग पर अर्पण करने चाहिए। अनार का रस चढ़ाने से प्रॉपर्टी की डील खासकर जल्दी होती है, चाहे आप आपको प्रॉपर्टी लेनी है, चाहे आपको बेचनी है, या आपका प्रॉपर्टी का केस चल रहा है, या छोटे मकान से बड़े मकान में जाना है, या किसी भी तरह से, तो आप महाशिवरात्रि पर किसी भी समय सुबह चार बजे से अगले दिन सुबह चार बजे तक प्लीज एक छोटा सा उपाय कर लें कि गन्ने का रस अर्पण करें। सेब का रस अर्पण करने से मंगल ग्रह के उपाय खास हो जाते हैं। जो बच्चे मांगलिक हैं उन्हें शिवलिंग पर गन्ने का रस, सेब का रस, क्षमा चाहूंगी, सेब का रस अर्पण करना चाहिए। और खासकर इस वक्त ज्यादा फलदायक है क्योंकि अंगार दोष चल रहा है। आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझे कुंडली दिखाई जिन्हें मैंने स्पेशल कहा था कि आपकी कुंडली में पर्सनली अंगार दोष है, जहां मंगल और राहु की युक्ति हो रखी हो, उन्हें खासकर सेब का रस शिवलिंग पर अर्पण करना चाहिए। गन्ने का रस चढ़ाने से धन ही धन, ओए होए क्या बताऊं, इतना धन मिलेगा कि समझ नहीं आएगा कि धन कहाँ रखूं, कर्जा भी उतरेगा। मौसमी का रस चढ़ाने से आपकी तबीयत ठीक होती है और नेगेटिविटी और गैस की प्रॉब्लम से आपको मुक्ति मिलती है। अनानास का रस चढ़ाने से आपको आपका जो बच्चा है उसके बच्चे की धन की प्राप्ति होती है, मतलब धन, पुत्र धन की प्राप्ति होती है, खासकर अगर आपको लड़का चाहिए तो। आम का रस चढ़ाने से या आम का मैंगो शेक जिसे कहते हैं, चढ़ाने से आपके जीवन की हर समस्या का निवारण होता है और समस्याएं दूर और बाय बाय हो जाती हैं। अंगूर का रस भगवान पर चढ़ाने से आपकी स्किन से जुड़ी हुई बीमारियां दूर होती हैं। चीकू का रस भगवान पर चढ़ाने से कोर्ट कचहरी के केसों में निजात मिलता है। और अलग-अलग पांच तरह के फलों को एक साथ मिलाकर चढ़ाने से आप दौलतमंद, रहस्यमंद, अकलमंद, सौभाग्यमंद, मतलब जिसे कहते हैं सौभाग्यवती, वो बनती है कि पांचों रसों को एक साथ मिलाकर एक लोटे में स्टील के डाल लिया और फिर चढ़ाया। अगर आप रस में शहद मिलाकर चढ़ाए, चाहे वो रस कोई भी हो, तो आपके काम बहुत तेजी से होने लगेंगे। और आपको जैसे मैंने कहा कि अनार का रस तो शहद मिला लीजिए, गन्ने का रस तो शहद मिला लीजिए, चीकू का रस तो शहद मिला लीजिए, आम का रस तो शहद मिला लीजिए, अंगूर का रस तो शहद मिला लीजिए, तो जो भी आपकी तमन्ना है वो और भी तेजी से आपके काम होने शुरू हो जाएंगे। अगर रस में गुड़ मिला लिया जाए तो सरकारी नौकरी आपको बहुत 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 जल्दी मिलती है।
ये है फलों के रस से भगवान का अभिषेक। वैसे पंडित को घर बुलाकर आप फलों के रस से भगवान का अभिषेक कर सकते हैं। अगर ये संभव ना हो सके तो आप कुछ ना कर सके तो ये गन्ने, ये सब रस घर लेकर आइए, साफ मशीन में निकालिए और इसे अपने घर से लेकर जाइए और भगवान पर अर्पण करिए। अगर आप वर्किंग वुमेन हैं, आप कहें राखी जी ये पॉसिबल नहीं है, क्या मैं जूस वाले की दुकान से ले सकती हूँ? तो हाँ, बिल्कुल आप ले सकती हैं। आप जूस वाले की दुकान से साफ करवाकर मशीन उसे बताकर कि आज महाशिवरात्रि और मुझे शंकर भगवान पर अर्पण करना है, भाई तो मुझे एकदम अच्छे से एक गिलास अनानास का जूस निकाल दे। लेकिन भगवान पे ये रस चढ़ाते वक्त तांबे पीतल में ना हो, कांच में बिल्कुल ना हो, या तो चांदी में हो या स्टील के लोटे में हो, इसके सिवा किसी भी चीज़ से रस ना चढ़ाएं। अगर आप ऐसी स्थितियों में हैं, ऐसे मंदिर में हैं जहां पर आपको लोटा भी नहीं मिल रहा, तो फिर आप प्लास्टिक की पॉलीथीन जिसमें वो रस आपको पैक कर कर देगा, या प्लास्टिक का गिलास जो आ, मतलब यूज़ एंड थ्रो ग्लास होता है, उससे चढ़ा सकते हैं। लेकिन ये तब जब आपकी बहुत मजबूरी हो। ये सारे फलों के रस आपको भगवान के मंदिर में जाकर अर्पण करने हैं। मुझसे अब ये मत कहिएगा राखी जी क्या हम अपने घर के मंदिर में अर्पण कर सकते हैं, तो जवाब है नो, ऐसा आप नहीं कर सकते। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और जुड़ी हुई हूं आपके साथ, जहां हम आपसे तरह तरह के उपाय और जादुई सीरीज पर बात कर रहे हैं महा महाशिवरात्रि पर। शिवरात्रि के बारे में आपको एक बात बता दूं, महाशिवरात्रि सोने की रात नहीं है। अगर आप मंदिर ना जा सके, पीरियड्स है, घर में पूजा बंद है, तो इस रात्रि केवल जाग कर ओम नमः शिवाय का जाप कर कर आप अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत ज़बरदस्त बदलाव लेकर आ सकते हैं और लाइफ के अंदर आपको वो सब कुछ मिल जाएगा जिसका आप काफ़ी समय से इंतज़ार कर रहे थे। अब वॉल्यूम की बात करेंगे हम अगली वीडियो की, लेकिन उसके लिए आपको अगली वीडियो देखनी होगी। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, अपना और अपनों का ध्यान रखिएगा। मुझे इंस्टा पर, फेसबुक पर, मुझे यूट्यूब पर और मेरे फाइव मिनट स्टोरीज पर फॉलो ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है आपकी ज़िंदगी में कोई तकलीफ ना हो, सकता है ये रस वाले उपाय आपके जीवन में रस ना लेकर आ पाएँ, लेकिन आपको शायद पता नहीं है कि किसी की ज़िंदगी बना सकते हैं। इसलिए अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ये यूट्यूब वीडियो को शेयर ज़रूर करें। आप अपने पेज पर फेसबुक के ज़रूर शेयर करें, जिससे आपके साथ साथ दूसरों का भला हो। शायद किसी को पुत्र की ज़रूरत हो, शायद किसी को नौकरी की ज़रूरत हो, शायद किसी की शादी ना हो रही हो, शायद कोई डिप्रेस हो, लेकिन आपके द्वारा किए गए एक उपाय से, शेयरिंग से उसका भला हो जाए। तो कर भला तो हो भला। फिलहाल दीजिए इजाज़त, नमस्कार।